आप बुल्ख और इसी के कारण पर रियाक्शन था अगर आप गालिया देंगे या देश के बारे में को छुटा बोलेंगे अगर पर सिली प्लदी देंगे तो आप क्या इक्स्पेक्ट करते हैं कि चले जाओ या कुछ न बोलके चले जाओ उस तरीके के तो मैं घप्ती हूं और पैसे लोगों को आप तना जाओंगा कि जब आप स्पोर्ट देखने आए जब आप मैस देखने आए तो आप आपटी टीम को सपोर्ट करिए ठीके वहाँ पर कुछ पुलिटिकल करने के जुरूद देने के जुरूद निया कश्मीर का मुदा उठाने के जुरूद निया और हिंदुस्तान के बारे में गलत बोलने के जुरूद निया अपने देश को सपोर्ट करें वहां पर हिंदुस्तानी क्राउड भी साओ अपने प्लेइस को सपोर्ट कर करी किसी भी खिलारी को या किसी भी रिक्ति को नवसके बारे में कुछ गलट को लिए कंश्मीर के बारे में कुछ बूर्ग है कि दोने घुणि के वाज आरे कि उस पे आप ते रियाक्ट किया जाए अशच्वा पर तो मेरा मानना है कि अगर वहां पर इंडियन क्राउडफा वह अगर किसी को भी सब्सक्राइब लगा रहा है तो वह लोगों को यह तरह लोगों ने तरह विए प्रॉड़ाबाद के लगा तो अपर इंचा लोग तरीके के खड़े तो अपमें चेक्ट करते हैं कि कुछ ना ब अगर देश के प्रतित हो पर आप तो इतने पुरी दुनिया में क्रिकेट आपको अफ लिए इस तरह के घटनाए बढ़ी आपने तो पुरी दुनिया में दस-पंदिर साल क्रिकेट खेलिए इस तरह नेशनलिजम को लेकर तभी मैंने ये बोला कि जब मैं दोनों देशों के क्राउट से करना जाओं कि जब आप इंडिया पाकिसान का माच देखने आए तो माच देखिए माच को इंजॉय करी अपने देश को सपोर्ट करी अपने खिलाडियों को सपोर्ट करी मेरा मैं शिकायब करने वाला वेपी नहीं हूँ और मेरा मानना है कि आगे आने वाले वक्त में शायद सेक्यूरिटी इसको बहतर तरीके से हंडल कर सकती है ना कोई कॉमेंटेटर ना कोई खिलाड़ी है जैन्ने वाड़